सभी भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार। सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Sansaniwal Dairy Farm पे। आज की एक और वीडियो लेके आ रहे हैं रोशन भाई के यहाँ से, Kshwan Dairy Farm Sarsana से। काफ़ी सारी भैंसें भाई से यहाँ, भाई के यहाँ से बिक के पूरी इंडिया में सप्लाई होती हैं। और आज की वीडियो में लगभग जितने भी भाई आपने मेन फोटो में देखे, पंद्रह बीस भाई आए हुए हैं, वो सारे के सारे मध्य प्रदेश से हैं। हम ये कह सकते हैं कि एमपी में एक किस्म से रोशन भाई के फ़ार्म का डंका बजा हुआ है। बहुत ज़्यादा वैसे एमपी के यहाँ पे जा, एमपी में जा रही हैं रोशन भाई के फ़ार्म से। और उसका रीज़न ये है कि एक भाई से मेरी बात हो रही थी वीडियो बनाने से पहले, लगातार ग्यारह बार उनके यहाँ पशु जा चुके हैं रोशन भाई के यहाँ से। तो आप खुद सोच सकते हैं कि क्या भाई का व्यवहार होगा, किस क्वालिटी के ये पशु देते होंगे। कई बार पशु में थोड़ी बहुत कमी भी निकल जाए, ऊंचा नीचा भी निकल जाए, कमी जैसे कह सकते हैं दूध कम दे दे या कोई बीमारी बीमार हो जाए पशु तो वो भी हो सकता है। लेकिन पशु के पीछे हमें किसी आदमी से व्यवहार ख़राब नहीं करना चाहिए। और कोई ना कोई एक आधा पशु ख़राब भी रहा होगा, मेरे ख्याल से सौ पशु जाते हैं तो कोई दस परसेंट चांसेस तो हैं ही कोई ना कोई पशु ख़राब रहने के। तो लेकिन फिर भी भाई के पास आ रहे हैं, वो इनका व्यवहार, बोलचाल और जो ये रेट में पशु देते हैं उसका रीज़न ये है। तो रोशन भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
तो रोशन भाई कितने पशु हैं आज अपने पास?
आज अभी सब पंद्रह पशु है।
पंद्रह बिके हुए हैं या बिकने वाले हैं?
दस बिके और पाँच बिक्री के लिए।
दस बिके हुए, पांच बिक्री के लिए। कहाँ जाएंगे ये दस पशु बिक के?
ये मुरैना जाएंगे।
मुरैना, एमपी मुरैना जाएंगे, ठीक है। तो एक नंबर इधर से शुरू करते हैं, मीणी जोटी खोलना भाई इसको। ये भाई साहब बिकी हुई है या बिकने वाली है?
नहीं, बिकने वाली है।
तो क्या कीमत रखी है इसकी, कितना दूध दे रही है?
ये अभी पहले भी आते में जी दो ही दांत है।
दो दांत पहले ब्यात की मीणी जोटी, दस लीटर दूध है।
अभी दस लीटर दूध तैयार है।
क्या कीमत रखी है इसकी?
पचासी हज़ार रुपये।
पिचासी हज़ार रुपये कीमत रखी है। ये देखिए बहुत ही साफ सुथरी जोटी भाई के पास और रेट मात्र पिचासी हज़ार रुपये। नीचे से अडर की क्वालिटी देखेंगे, थनों की क्वालिटी देखेंगे, खुले अडर वाली जोटी है और कीमत मात्र पिचासी हज़ार रुपये। इससे आगे देखिए एक और जोटी बहुत ही खूबसूरत, ये वाली भाई साहब
ये दूसरे ब्यांत में जी।
दूसरे ब्यात में। तो इसमें भाई कितना दूध है, क्या कीमत रखी है? बिकी
दस अभी दस लीटर दूध तैयार है जी।
बिकी हुई है?
नहीं, बिक्री के लिए।
खोलो भाई, दस लीटर दूध है दूसरे ब्यात के। क्या कीमत रखी है जी इसकी?
अस्सी हज़ार रुपये।
अस्सी हज़ार। कितने दिन की ब्याई हुई है रोशन भाई ये?
चार पाँच पाँच दिन की हुई।
चार या पाँच दिन की ब्याई हुई जोटी, अस्सी हज़ार रुपये में दस लीटर दूध है अभी। और मेरे ख्याल से कितना दूध निकाल देगी रोशन भाई ये?
दे दे तेरह चौदह किलो आराम से।
तेरह चौदह किलो दूध दे देगी।
फुल साइज की झोटी है, बड़े साइज की। आगे वाली बताओ भाई साहब।
ये पहले ब्यात में जब दस लीटर दूध है, छः दिन की ब्याई है।
छः दिन की ब्याई में दस लीटर दूध दूसरे ब्यात की है।
हाँ जी।
तो इसकी क्या कीमत रखी है भाई साहब?
अस्सी हज़ार रुपये।
इसकी भी अस्सी हज़ार रुपये रखी है। नीचे से थोड़ा अडर कम है, लेकिन चेहरे की और सींग की बहुत ही सुंदर है। और नीचे से अडर की थोड़ी थोड़ा कम है, इस कारण से ही इसका ये रेट अगर नीचे से बड़े अडर वाली होती तो इसका रेट अलग ही होता। चेहरे की सींग की बहुत ही खूबसूरत झोटी है, ये देखिए। रेट बताना साथ साथ कमेंट्स में कैसे हैं भाई के, जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं ज़रूर कमेंट्स में लगातार हमें बताते रहें। इससे आगे एक बड़ी भैंस, ये भाई बिकी हुई है, मुरैना जाएगी।
ये मुरैना जाएगी।
ये कितना दूध दे रही है, कितने में बेची है?
अभी तेरह लीटर दूध तैयार है जी, छः सात दिन की ब्याई है।
हाँ हाँ,
ये अट्ठासी हज़ार की दी है।
अट्ठासी हज़ार रुपये की दी है। ये देखिए तेरह लीटर वाली भैंस अट्ठासी हज़ार रुपये की दी है, बहुत बड़े साइज़ की है। और मुरैना ये जा रही है मध्य प्रदेश में। जो भाई एमपी से आए हुए हैं उनसे भी मैं आपको मिलवाऊंगा वीडियो के लास्ट में, आप बने रहे हमारे साथ। थोड़ा सा वीडियो ज़्यादा पशु होने के कारण थोड़ा लंबा हो जाता है, पंद्रह पशु हैं तो पंद्रह मिनट तो चाहिए ही चाहिए। इससे आगे एक और झोटी, ये भी मुरैना जा रही है जी।
हाँ ये पहले ब्यात में जी, अभी बारह लीटर दूध तैयार है जी, पाँच छः दिन की ब्याई है।
पाँच छः दिन की ब्याई, पहले ब्यात की बारह लीटर दूध। ये कितने की दी है भाई साहब?
ये बानवे हज़ार रुपये की।
बानवे हज़ार रुपये की दी है, ठीक है। तो रोशन भाई ये जो पशु आपने दिए हैं सब अपने फ़ार्म से दिए हैं या बाहर से भी दिलवाए हैं?
हाँ जी। अपने इसमें से छः पशु अपने से हैं और चार बाहर से हैं।
छः पशु अपने फ़ार्म से ही दिए हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये देखिए बिल्कुल छोटे सींग की बहुत ही साफ़ सुथरी झोटी बानवे हज़ार रुपये की पहले ब्यात की भाई साहब ने हमें बताई। और बढ़िया पशुधन भाई साहब के पास रूटीन में मिलता है और जैसा रेट होता है उसी प्रकार की भैंसें रूटीन में मिलती हैं। इससे आगे एक और झोटी, ये वाली भाई,
ये दूसरे ब्यात में अभी खीसे खाली किया शाम को।
हाँ हाँ, तो इसकी क्या कीमत होगी भाई?
ये एक लाख दो हज़ार की दी है।
एक दो की कितना दूध दे देगी रोशन भाई ये?
देना चाहिए पंद्रह सोलह लीटर आराम से देगी।
पंद्रह सोलह लीटर दूध देना चाहिए। एक लाख दो हज़ार रुपये की दी है। बिल्कुल छोटे सींग की साफ सुथरी झोटी है। देखिए सुबह सुबह का टाइम है, दिन निकलता हुआ और सूर्य देवता के दर्शन हो रहे हैं। जब इधर इस साइड दूसरी साइड पशु चल के जाता है पश्चिम की साइड, तो बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं सारे के सारे पशु। ये देखिए इससे आगे फिर एक और झोटी काफ़ी बड़े साइज की खूबसूरत, ये वाली भाई
ये भी मुरैना जाएगी।
मुरैना जाएगी। ये कौन से ब्यात की है, कितना दूध दे रही है?
अभी तीन दिन की भैया अभी दस लीटर दूध तैयार है जी।
अच्छा, ये कितने की दी है?
एक लाख आठ हज़ार रुपये की।
एक लाख आठ हज़ार रुपये की, तीन दिन की ब्याई में दस लीटर दूध। ये भी देखिए बहुत ही हैवी वेट, मेरे ख्याल से पंद्रह सोलह सत्रह लीटर दूध खुला निकालने वाली झोटी दिखाई दे रही है।
जैसा इसका अडर दिखाई दे रहा है, जिस तरह की ये दिखाई दे रही है। और देखने वाले भाइयों को बताना चाहूँगा, ये वीडियो शाम को बनने वाली थी, लेकिन शाम को हम भाई साहब के पास नहीं पहुँच पाए। तो मेरे ख्याल से लगभग छः, साढ़े छः, सात बजे ही चुआई हुई होगी भाई साहब।
हाँ सात बजे चोई हुई थी।
सात बजे, और अभी सात बजे बज के कुछ पाँच या दस मिनट हुई होंगी। तो ये वाली भाई साहब
ये भी मुरैना जाएगी जी।
मुरैना जाएगी, ठीक है। ये कितने की दी है, कौन से ब्यांत की?
दूसरे ब्यात में एक लाख बारह हज़ार की दी है।
एक लाख बारह हज़ार रुपये की दी है दूसरे ब्यांत की ये भी, ठीक है।
खींच से खाली है अभी।
दूध कितना निकाल देगी रोशन भाई?
सत्रह अठारह किलो आराम से देगी सर।
बड़े बड़े साइज की जोटी है, बढ़िया खूबसूरत नीचे का ऑर्डर, एक लाख बारह हज़ार रुपये की। और जो मुरैना से ग्राहक आए हुए हैं भाई साहब के पास, वो लगातार इनके यहाँ से पशु ले रहे हैं। एक भाई ने हमें बताया, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि 10-11 बार वो भाई के पास आ चुके हैं। इससे आगे देखिए एक बड़ी भैंस, बहुत ही शानदार, ये वाली भाई
इसमें अभी तेरह किलो दूध तैयार है छः सात दिन की ब्याई है।
छः सात दिन की ब्याई में तेरह किलो दूध।
हाँ जी।
तो इसकी क्या कीमत है जी?
ये भी बानवे हज़ार की दी है।
बानवे हज़ार रुपये की। तीसरे ब्यांत की, चौथे ब्यांत की लग रही है?
हाँ चौथे ब्यात की है।
चौथे ब्यांत की है, इस कारण से बानवे हज़ार रुपये कीमत है। अगर ये दूसरे ब्यांत की होती तो सबसे बढ़िया ब्रीडिंग के लायक इसे हम भैंस कहेंगे। बहुत भारी है, बहुत ही खूबसूरत है। साथ में कटड़ी होगी तो कटड़ी बहुत बढ़िया बनेगी, ऐसी ऐसी भैंसों की कटड़ी है, बहुत बढ़िया भाई। ये देखिए बहुत ही शानदार भैंस, और ऐसी भैंसें ब्रीडिंग के लायक हम इन्हें कह सकते हैं। अच्छा Semen का अगर चुनाव करके इनके ऊपर रखा जाए तो बहुत बढ़िया दूध देने वाली कटड़ियाँ इनसे पैदा होंगी। ये आगे वाली भाई साहब
इसमें भी सोलह लीटर दूध तैयार है जी।
सोलह लीटर, ठीक है। ये किस कीमत की दी है?
ये नब्बे हज़ार की दी है।
नब्बे हज़ार रुपये की दी है, सोलह लीटर दूध वाली भैंस, ठीक है। इससे आगे इधर देखते हैं ये वाली भाई, अच्छा बिक्री के लिए खोल के चलाओ भाई इसको।
ये बिक्री के लिए है।
तो रोशन भाई ये आ, क्या रेट रखा है, कितना दूध है इसमें?
इसका नब्बे हज़ार रुपये रखा है, खीस से खाली किया है।
अच्छा दूध कितना निकाल देगी?
निकाल दे चौदह पंद्रह किलो आराम से।
चौदह पंद्रह किलो दूध दे देगी। नब्बे हज़ार रुपये कीमत रखी है। माथे में वाइट निशान, खीस से खाली होती हुई भैंस देखिए, कोई टाइम नहीं लगा हुआ किसी भैंस के ऊपर भी। और जो भाई भैंस लेना चाहते हैं रोशन भाई के पास आके दो टाइम तीन टाइम चुवाई करके आराम से ले सकते हैं। और यही तरीका होना चाहिए किसी भी फ़ार्म पे पशु लेने के लिए। ये वाली भैंस भाई साहब
ये तीसरे ब्यात में अभी खीस से खाली किया है।
ये भी बिक्री के लिए है, खोलना भाई इसको भी।
हाँ बिक्री के लिए।
तीसरे ब्यात की खीस से खाली होती हुई, क्या कीमत रखी है जी इसकी?
पिचासी हज़ार रुपये।
पिचासी हज़ार रुपये, ठीक है। एक सिंग टूटा हुआ और तीसरे की जगह चौथे ब्यांत की भी हो सकती है, कोई ख़ास बात नहीं है, क्योंकि किसी भी व्यापारी के घर इनका जन्म नहीं हुआ होता। जैसी बात इनको पीछे से बताई जाती है वैसे ही लगभग सभी भाई बोल देते हैं।
ये देखिए, इससे आगे फिर
एक उधर एक
दो भैंसे और हैं, वो भी देखते हैं भाई साहब के पास। सामने एक ताज़ी आज ही मेरे ख्याल से रात को ही भी आई है भाई साहब।
हाँ रात को भी है ये दोनों पे।
ठीक है ठीक है। तो इसका खीस वगैरह निकाला है कुछ या नहीं निकाला?
नहीं अभी नहीं निकाला जी, निकालेंगे।
तो ये बिक्री के लिए या बिकी हुई है?
नहीं मुरैना जाएगी ये भी।
अच्छा, ये कितने की दी है?
अट्ठासी हज़ार की।
अट्ठासी हज़ार रुपये की दी है। खीस में खड़ी है, रात को ही बच्चा दिया है। इसका बच्चा देखिए पीछे बैठा है। ये भी बड़े अडर वाली भैंस, और कोई भी भैंस जब खीस में होती है तो वो अपने पूरे, मैं कहूँगा, यौवन पे होती है। वो जो रोब है वो मुश्किल ही एक आध भैंस को मिल पाता है पूरे साल में। इससे आगे एक बुरी भैंस भी है जो कि वो भी रात को ही भाई के यहाँ पे, इसने भी रात को ही, मेरे ख्याल से रात को क्या अभी बच्चा दिया तुरंत। तो ये भी देखते हैं, ये भी मुरैना जाएगी भाई।
ये भी मुरैना है।
ये कितने की बेची है?
ये एक लाख चार हज़ार की।
एक लाख चार हज़ार रुपये की। पूरी पैर जो है वो बाई वगैरह आई हुई है भैंस के पैरों के ऊपर सोजिश आई हुई है। ये देखिए, एक लाख चार हज़ार रुपये की।
चार हज़ार की।
ठीक है। तो मुरैना से जो भाई सभी ये इतने भाई आए हुए हैं, सभी ने भैंस खरीद लिया क्या?
नहीं आते अपने छिंदवाड़ा से हैं जी, सिवनी से हैं।
अच्छा, छिंदवाड़ा से हैं। कौन से भाई हैं अभी वो जिन मुरैना से?
कल शाम ये
तो भाई साहब पहले भी आप तो शायद वीडियो में आ चुके हो, गुरुजी के साथ थे ना?
हाँ जी। जी जी।
ठीक है। तो कितने भाई आए हो आप मुरैना से?
हम छः लोग आए हैं।
छः लोग आए हैं। कितनी कितनी भैंसें खरीदी हैं?
हम यहाँ पे दस ग्यारह बार आए हैं तो दस पंद्रह भैंस हर बार ले जाते हैं।
अच्छा, दस पंद्रह हर बार लेते।
अभी दस खरीदी हैं।
ग्यारह भैंस, ग्यारह बार आ चुके हो आप।
ग्यारह बार।
ठीक है। कोई पहले वाली जो भैंसें गई हैं, कोई गलत गई हो या किस
अगर गलत जाती तो दो ग्यारह बार क्यों आते? सब चीज़ सही गई है इसलिए तो बार बार आए।
भैंस भैंस गलत हो भी सकती है, लेकिन आदमी सही रहना चाहिए। क्यों भाई?
हाँ बिल्कुल सही बात है।
हाँ, भैंस में तो कोई।
आदमी तो बहुत ही बढ़िया है।
अच्छा अच्छा, ठीक है। तो वहाँ पे दूध बेचने का काम है अपना?
हाँ दूध बेचते हैं और भैंस बिक जाती है तो भैंस भी बेच देते हैं।
अच्छा, क्या रेट में जाता है दूध वहाँ आपका?
हमारे यहाँ वही पैंतीस चालीस रुपये लीटर जाता है।
पैंतीस चालीस में तो कोई बचत आने वाली नहीं है। दूध का रेट कम से कम भी अस्सी नब्बे रुपये, सौ रुपये किलो तक होगा, तब किसी किसान भाई को बचत आ सकती है।
और सिटी के अंदर जाता है तो पचास साठ चला जाता है, वहाँ के गांव में तो पैंतीस चालीस है।
भाई आदत है इंडिया को लोगों के लोगों को नकली दूध पीने की, नकली मिठाइयाँ खाने की। अगर नकली चीज़ ख़त्म हो जाए तो दूध मिलेगा भी नहीं। तो और भी कोई भाई से मिलवाना है रोशन भाई?
लिया।
हाँ रोशन भाई, कोई और भाई भी हैं?
हाँ जी।
छिंद फौजी साहब कहाँ से हैं?
आए अपने फौजी साहब आए हैं। ये अपने छिंदवाड़ा से।
छिंदवाड़ा से।
छिंदवाड़ा से। ये भी पहली बार आए हैं या पहले भी आ चुके हैं?
नहीं दूसरी बार आए।
ठीक है ठीक है, आ जाओ फौजी साहब।
हाँ जी। अनिल जी।
क्यों शर्मा रहे हो लड़की की तरह? और फौजी आदमी तो शर्माता ही नहीं है। क्या हाल है जी फौजी साहब?
बस बढ़िया है।
पहले जो भैंसे गई थी वो कैसी रही भाई साहब के यहाँ से?
बढ़िया रही।
बढ़िया रही।
हम्म।
कितनी भैंसे लेके जाएंगे अभी?
अभी पाँच छः भैंसों का है अपना, और बाकी जो साथ में आया वो भी लेके जाएंगे।
पाँच छः भैंसों का। कितनी टोटल कितनी भैंस?
दो गाड़ी माल जाएगा यहाँ से, बीस भैंस।
बीस भैंस जाएगी। ठीक है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद फौजी भाई, और बहुत बहुत धन्यवाद जो भाई मुरैना से आए हैं उनका भी। तो ये देखिए रोशन भाई के यहाँ पे एक किस्म से हम ये कह सकते हैं कि भैंस खरीदने वालों का तांता लगा रहता है मेले की तरह। मेले मंडी में भी आपको शायद एक भैंस के पीछे, एक फार्मर के पीछे इतने आदमी नहीं मिलेंगे, लेकिन रोशन भाई के यहाँ रोज़ का डेली का ये काम है। तो जो भाई वीडियो देख रहे थे, भैंस लेना चाहते हैं Kshwan Dairy Farm Sarsana से, तो आप संपर्क कर सकते हैं। इनके कॉन्टैक्ट नंबर नीचे स्क्रीन में चल रहे हैं। जितने भी भाई हमारे साथ एंड तक बने रहे, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।